नमस्कार, आप देख रहे हैं Z10 news और मैं हूं आपके साथ सपना ठाकुर। रुक करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। कर्नाटक में इस साल विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में वहां केंद्रीय मंत्रियों के दौरों में बढ़ोतरी देखी गई है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी साल 2023 में अब तक 6 बार कर्नाटक जा चुके हैं। अभी मार्च का महीना चल रहा है और इस महीने के खत्म होने से पहले पीएम मोदी के कर्नाटक के 2 और दौरे प्रस्तावित हैं। कर्नाटक में मई महीने में विधानसभा चुनाव होना है। बता दें कि पीएम मोदी 25 मार्च को 4 विजय संकल्प रैलियों के समापन पर दावणगेरे में बड़ा रैली को संबोधित करेंगे। आपको बता देते हैं कि अभी 3 दिन पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेसवे का उद्घाटन कर कर आए हैं। ये एक्सप्रेसवे 118 किलोमीटर लंबा है, जिसे लगभग 8,480 करोड़ रुपए के कुल लागत से बनाया गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इसे शिष्टाचार भेंट बताया। इसने बैठक की तस्वीरें भी साझा की है। राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में आदित्यनाथ का ये दूसरा कार्यकाल है। आदित्यनाथ यहाँ केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल के करीबी रिश्तेदार के विवाह में समारोह में शामिल हो सकते हैं। यूपी के मुख्यमंत्री का ये दूसरा कार्यकाल है। प्रधानमंत्री से योगी की ये मुलाकात सरकार के दूसरे कार्यकाल के 1 साल पूरा होने के कुछ दिन पहले हुई है। 25 मार्च को सरकार के 1 साल पूरा होने पर प्रदेश भर में वर्षगांठ मनाने की तैयारियां जोरों से की जा रही है। दिल्ली के एम्स अस्पताल में डॉक्टरों ने एक कमाल कर दिखाया है। डॉक्टरों ने मां के गर्भ में एक अंगूर के आकार के बच्चे के दिल में सफल बैलून डायलेशन किया है। बताया जा रहा है कि एक 28 वर्षीय गर्भवती मरीज को पिछले 3 गर्भावस्था नुकसान के साथ अस्पताल में भर्ती कराया गया था। डॉक्टरों ने बच्चे के हृदय की स्थिति के बारे में माता पिता को सूचित किया तो उन्होंने डायलेशन की सहमति दी और वर्तमान गर्भावस्था को जारी रखने की इच्छा जताई। इसके बाद डायलेशन की प्रक्रिया AIIMS cardio thoracic sciences centre में की गई है। चिकित्सा विशेषज्ञों की टीम ने डायलेशन की सफल प्रक्रिया की, तो वहीं एम्स के प्रसूति और स्त्री रोग विभाग के डॉक्टरों की टीम के अनुसार प्रक्रिया के बाद भ्रूण और मां दोनों ठीक है। यूपी के बागपत में एक निजी स्कूल प्रशासन द्वारा स्कूल नियमों को न मानने पर तालिबानी अंदाज में सजा देने का एक मामला सामने आया। बीच कक्षा से उठाकर मासूमों को बाल के आगे काट दिए गए थे और ये सजा केवल एक बच्चे को नहीं बल्कि आधे दर्जन बच्चों को दी गई है। बच्चों के परिजनों का कहना है कि स्कूल की फीस न जमा करने के कारण ये सजा दी गई। पीड़ित बच्चों का कहना है कि एक महीने पहले भी उनको स्कूल के कमरे में बंद कर दिया गया था। स्कूल प्रशासन द्वारा दी गई सजा के चलते मासूम बच्चे मानसिक रूप से आहत नजर आ रहे हैं।
पत्र में हमने पढ़ा है, किसी बच्चे ने शिकायत तो नहीं किया है, समाचार पत्र में पढ़ा हूँ, उसकी अब जांच करा लेंगे।
अभी तक क्या मामला कुछ ध्यान,
नहीं, अभी तक तो वो कोई संज्ञान में नहीं, बस पेपर में हमने पढ़ा है आज सुबह।
क्या मतलब नोटिस जारी किया जाएगा, किस तरह?
नहीं, जांच किया जाएगा क्या मामला था।
मैं कक्षा 7 में पढ़ता हूँ। मेरा नाम मनीष दामा। मैं रामनी वाले का रहने वाला हूँ <clears throat> और मैं होली चाइल्ड स्कूल में पढ़ता हूँ। मेरा पेपर चल रहा था, वहाँ टीचर आए और चाटे मारे और बाल काट दिए। और एक महीना पहले फीस के ऊपर उन्होंने कमरे बंद रखा।
कल जो है कितने बच्चों के बाल काटे,
कल 2-3 बच्चों के बाल काटे, जो उनके पेरेंट्स रहे थे उनके साथ बदतमीजी करी।
क्या बोल रहे थे टीचर?
टीचर ये बोल रहे थे अब तो हम चिपका दे रहे ना।
पश्चिमी यूपी के मुजफ्फरनगर जनपद में चेकिंग के दौरान पुलिस की बाइक सवार 3 बदमाशों से मुठभेड़ हो गई। इस मुठभेड़ के दौरान पुलिस की गोली लगने से लुटेरा बदमाश अजय घायल हो गया है, तो वहीं एक अन्य साथी वंश को भी पुलिस ने दबोच लिया, जबकि पुलिस को चकमा देकर तीसरा व्यक्ति फरार हो गया। पुलिस ने घायल बदमाश के कब्जे से एक बाइक, एक तमंचा और 3 कारतूस भी बरामद किए। आपको बता दें कि घायल बदमाश पर लूट चोरी के आधे दर्जन से अधिक मुकदमे विभिन्न जनपदों में दर्ज है। दरअसल मामला मंसूरपुर थाने का है, जहां दूधा हेड़ी गांव के जंगलों में पुलिस और बाइक सवार 3 बदमाशों के बीच चेकिंग के दौरान मुठभेड़ हुई है।
सर, एक मुठभेड़ हुई है। क्या सर, क्या मामला?
अवगत कराना है, मंसूरपुर थाना की पुलिस टीम चेकिंग कर रही थी जौहरा से दूधा हेड़ी मार्ग पर। चेकिंग के दौरान एक बाइक पर 3 संदिग्ध आते हुए दिखाई दिए, उनको रोकने का प्रयास किया गया। इसी बीच उन्होंने जो है पुलिस पर फायरिंग करके भागने का प्रयास किया गया। पुलिस मुठभेड़ में जवाबी कार्रवाई में एक व्यक्ति जिसका नाम अजय है वो घायल हुआ है और उसके दूसरे साथी को कामिंग करके तलाश करके पकड़ लिया गया है और उसके साथ एक तीसरा है जिसको पकड़ने का प्रयास किया गया है। जो घायल बदमाश है इसका नाम अजय है और इसके ऊपर लगभग आधा दर्जन मामले अलग अलग थानों में दर्ज हैं और इन लोगों के पास से हमें लूट की और चोरी की 3 मोटरसाइकिल बरामद हुई है, एक तमंचा में कारतूस बरामद हुआ है जिसे इन्होंने फायरिंग किया था और अग्रिम विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है।
यूपी के अमेठी जिले के एक अध्यापक ने शैक्षिक पेशे से शर्मसार किया है। शिक्षा के मंदिर में स्कूल के ही मुखिया ने विद्यालय के बगल की रहने वाली एक युवती के साथ दुष्कर्म जैसी घटना को अंजाम दिया, तो वहीं पीड़ित युवती ने विद्यालय के प्रधानाध्यापक के खिलाफ मोहनगंज कोतवाली में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए युवती को मेडिकल के लिए भेजा है और आरोपी की गिरफ्तारी शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि जब पीड़ित युवती विद्यालय के पास पानी पीने गई थी, तभी प्रधानाध्यापक ने पानी मांगने के बहाने उसे बुलाया और दरवाजा बंद कर मुंह में कपड़े को भरकर उसके साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया और अब आरोपी मौके से फरार है। पुलिस आरोपी की तलाश में जुटी हुई है।
थाना मोहनगंज में आज एक सूचना प्राप्त हुई थी कि कल दिनांक 13/3 को एक अधेड़ व्यक्ति द्वारा एक बलात्कार की घटना कारित की गई थी। उक्त सूचना के आधार पर तत्काल अभियोग पंजीकृत किया गया है और अभियुक्त की गिरफ्तारी का प्रयास किया जा रहा है।
ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Z10 news.